नमस्कार friends, peaceful home and environment channel में आप सबकी स्वागत है और मैं मिसेस धारा। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर आप जो फूल देख रहे हैं ये सेम की फूल है। इतनी छोटी सी पौधे में अभी से इतने ढेर सारे फूल आने लगे हैं। और ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये पौधा मैं सितंबर के महीने में बीज से उगाई थी। अभी नवंबर की महीना चल रही है। अभी इस पौधे की सारे ब्रांचेस में छोटे छोटे सीम गुच्छों में आने लगे हैं। सेम एक सीजनल वेजिटेबल होते हैं। सर्दी के मौसम में सेम पाया जाता है। ऐसे तो सेम हम सभी लोग बाज़ार से खरीद के खाते हैं, लेकिन अगर थोड़ी सी कोशिश और थोड़ी सी मेहनत करें तो घर में हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक सेम हम लोग उगा के खा सकते हैं। सेम दो कलर के होते हैं, एक सफ़ेद रंग और एक हरा कलर के होते हैं। मेरे पास जो सेम की बीज है वो सफ़ेद रंग की सेम की बीज है। सेम हम लोग अगर ज़मीन में उगाते हैं तो एक पौधे पौधे से ही आपके परिवार की पूरा ज़रूरत मिट सकती है। लेकिन आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि terrace garden में या छत पर हम लोग गमले में या बोरी में कैसे सेम उगा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। सेम विंटर सीज़न की एक बहुत ही हेल्दी और बहुत ही स्वादिष्ट वेजिटेबल है। हम सभी को अपने घर में सेम उगाने के लिए कोशिश करनी चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं कैसे सेम हम लोग गमले में उगाएँगे। लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। यहाँ बीज उगाने के लिए मैं दो प्लास्टिक की ग्लास में मिट्टी तैयार करके भर ली हूँ और ये है बीज। ये बीज मैं दस रुपया में एग्रीकल्चरल शॉप से खरीदी हूँ। आप चाहे तो बीज खरीद भी सकते हैं या तो आप घर में यूज़ की हुई सेम की मैच्योर बीज भी ले सकते हैं। लेकिन मैं बोलूँगी कि बाज़ार से अच्छी क्वालिटी की बीज खरीद के अगर आप लगाते हैं तो आपको इससे बहुत अच्छी रिज़ल्ट मिलेगी। और ये जो मिट्टी आप देख रहे हैं, इसमें एक पार्ट कंपोस्ट, एक पार्ट बालू और एक पार्ट मिट्टी मिला के मैं इस गिलास की मिट्टी को तैयार कर ली हूँ। अभी एक एक बीज एक एक गिलास में हम डालेंगे और एक एक पौधा हम यहाँ पर उगाने की कोशिश करेंगे। बीज को बहुत ज़्यादा मिट्टी के अंदर ना डालें। बीज अगर मिट्टी के बहुत ज़्यादा अंदर चले जाएगा तो अंकुरित होने में मुश्किल हो सकती है। अभी इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मिट्टी को मॉइस्ट करेंगे और चार से पाँच दिन के लिए इसको किसी शेडी एरिया में रख देंगे। और जब बीज अंकुरित होने लगे तब इसको धूप वाले जगह में रखेंगे और पंद्रह से बीस दिन का जब हो जाएगा अंकुरित हुए पौधा, तब हम लोग ऐसे गमले या बोरी में उसको ट्रांसप्लांट करेंगे। ट्रांसप्लांट करने के लिए पौधे को उखाड़ने की ज़रूरत नहीं है। प्लास्टिक की गिलास को एक ब्लेड से या चाकू के सहायता से काट के पूरी मिट्टी समेत हम इस गमले में या बोरी में लगाएँगे तो पौधा बहुत अच्छे से बढ़ता रहेगा। अभी बात कर लेते हैं इसकी मिट्टी के बारे में। सेम के, सेम उगाने के लिए दोमट मिट्टी या बालुई दोमट मिट्टी सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है। 50% मिट्टी और 50% कंपोस्ट मिला के अगर आप इसके लिए पॉटिंग मिक्स बनाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। और आपके पास जो मिट्टी है वो अगर बहुत ज़्यादा चिपचिपी है तो आप उसमें 10% या 20% बालू मिला सकते हैं। ऐसा करके आप मिट्टी तैयार करेंगे तो सेम के लिए बहुत अच्छी मिट्टी तैयार हो जाएगी। अभी सेम को रखेंगे कहाँ? सेम के पौधे को हमेशा धूप वाले जगह में रखिए। वेजिटेबल पौधा है तो धूप वाले जगह में ही आपको इसको रखना होगा। जितना अच्छा धूप इसको मिलेगी उतना अच्छी फसल भी आपको ये पौधा दे पाएँगे। और पेस्ट अटैक सेम के पौधे में काफ़ी होती है, एफिड्स की भी अटैक होती है और फल छिद्रकारी जो कीड़े होते हैं उसके भी काफ़ी अटैक होते हैं। इसलिए शुरू से आप नीम ऑयल या आप जो भी पेस्टिसाइड यूज़ करना पसंद करते हैं वो शुरू से आप इस पौधे में स्प्रे करते रहें। और वाटरिंग, बहुत ज़्यादा पानी सेम का पौधा पसंद नहीं करते हैं। मिट्टी में अगर पानी जमी रहेगी तो पौधा खराब हो सकती है, इसलिए रेगुलर इंटरवल में पानी ज़रूर दे, लेकिन पानी मिट्टी में रुकना नहीं चाहिए। और रेगुलर इंटरवल में आप कैसे फर्टिलाइज करेंगे इसको ये बता दूँ। हर महीने में आप हर महीने में जैसे जैसे सेम का पौधा बड़ा होगा, आप कंपोस्ट रिच मिट्टी उसमें डालते रहिए। हर महीने एक बार कंपोस्ट मिला के अच्छी मिट्टी अगर इसमें डालेंगे तो बहुत अच्छा है। और रासायनिक अगर प्रयोग करना चाहते हैं तो नाइनटीन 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 जो रेडीमेड एनपीके आता है, वो आप पंद्रह दिन या बीस दिन में एक बार स्प्रे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज इतना ही। नमस्कार।